Asexual लोगों के साथ उनके चाइल्डहुड में कुछ ऐसा हुआ होता है, जैसे कि असॉल्ट या कुछ इस तरीके की घटनाएँ, जिसके कारण वो बड़े होकर सेक्स से हेट करने लगते हैं। मैं किसी भी जेंडर की तरफ सेक्सुअली अट्रैक्ट नहीं हूँ, ना ही लड़कों की तरफ, ना ही लड़कियों की तरफ। क्या एसेक्सुअल्स मास्टरबेट करते हैं? बहुत कन्फ्यूजन है ना कि आखिर ये एसेक्सुअल्स होते कौन हैं। नमस्ते, मेरा नाम राज है और मैं एल जी टी बी का मेंबर हूँ। सॉरी सॉरी एल जी टी बी तो आप उसे बोलते हैं सोशल मीडिया पर, पर वो होता है L G B T Q I A plus. इस एक्रोनिम में जो सबसे आखिर में आने वाला अल्फ़ाबेट है ए, वो asexuality के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। मैंने खुद को asexual आइडेंटिफाई किया है। इसका मतलब ये नहीं कि मैं एक प्लांट या एक अमीबा हूँ। एक्चुअली हमारी बायोलॉजी की किताब हमें बताती ही नहीं है कि इंसान भी asexual हो सकते हैं। अब आखिर asexual व्यक्ति होता कौन है? एक asexual व्यक्ति वो होता है जिसे किसी भी लिंग की ओर सेक्सुअल अट्रैक्शन नहीं होता है या कंपैरेटिवली कम होता है। नहीं, ये कोई लाइफस्टाइल नहीं है जैसे सेलिबेट और एब्सटिनेंस। सेलिबेसी का मतलब होता है एक ऐसी लाइफस्टाइल को चुनना जिसमें आप चुनते हैं कि आप शारीरिक संबंध नहीं बनाएंगे, जिसका बहुत अच्छा उदाहरण होता है ब्रह्मचर्य। तो मैं ब्रह्मचर्य का पालन नहीं कर रहा हूँ और ना ही मैंने एब्सटिनेंस को चुना है। एब्सटिनेंस में आप चुनते हैं कि आप एक निश्चित समय तक किसी व्यक्ति के साथ शारीरिक संबंध नहीं बनाएंगे। जैसे उदाहरण के लिए कुछ लोग ये चुनते हैं कि वो शादी के बाद ही शारीरिक संबंध बनाएंगे, तो मैंने ऐसा भी कोई चुनाव नहीं किया है। मैं एक asexual व्यक्ति हूँ और asexuality एक सेक्सुअल ओरिएंटेशन है, ना कि कोई लाइफस्टाइल या चुनाव। अब लोग कहेंगे कि तुम्हें शारीरिक संबंध नहीं बनाने तो अपने घर बैठो, कैमरे पे आके अपने आप को प्रमोट करने की क्या ज़रूरत है? तो ज़रूरत है, क्योंकि एक पुरानी स्टडी के अनुसार विश्व की एक प्रतिशत आबादी अपने आप को asexual आइडेंटिफाई करती है। अगर हम भारत की बात करें तो हम तो 140 करोड़ को पार कर चुके हैं, तो सोचिए कि एक प्रतिशत कितना होगा। मैं आपको अपनी कहानी बताता हूँ कि मैंने कैसे खुद को आइडेंटिफाई किया। तो ये समय था 2011 का या 2012 का, जब मैं ऑल बॉयज़ स्कूल से एक कोएड कॉलेज में गया था। तो इससे पहले मेरा एक्सपोजर केवल लड़कों के साथ हुआ था और मुझे नहीं पता था कि वो लड़कियों के विषय में या दूसरे लिंग के बारे में कैसे सोचते हैं या कैसे बात करते हैं। तो जब मैं कॉलेज में गया और मैंने ये महसूस किया कि मेरे जितने भी फ्रेंड्स हैं डिफरेंट सब्जेक्ट्स के, वो एक अपोजिट जेंडर के बारे में एक सेक्सुअल आइडिया बना के बैठे हुए थे और वो उनकी बॉडी के बारे में या अपनी फैंटेसीज़ के बारे में बातें करते थे। हमारी फ़ीमेल फ्रेंड्स भी इसके बारे में बातें करती थी और मैं दोनों की ही एक्सपीरियंस से रिलेट नहीं कर पाता था। मुझे लगता था कि शायद मेरे साथ कुछ गलत है, क्योंकि ना तो मैं लड़कों की तरह सोच पा रहा हूँ, ना ही मैं लड़कियों के नज़रिए से लड़कों को देख पा रहा हूँ। तो मुझे लगा कि कुछ तो कन्फ्यूज़न है और इसके बारे में मुझे कुछ करना चाहिए। पर वो समय मेरी लाइफ का कुछ अलग ही था और मुझे इकोनॉमिकली अपनी फैमिली को बहुत सपोर्ट करना था। तो मैंने अपनी सेक्सुअलिटी को रख दिया साइड में और मैं अपने परिवार के सपोर्ट में लग गया। उसके बाद मैंने ज्वाइन किया एक लोकल कॉल सेंटर, क्योंकि मुझे कुछ पैसा कमा के अपने परिवार को देना था। उस कॉल सेंटर में जब रात के समय कॉल फ्लो कम हो जाता था तो हमारे फ्लोर पर ही कॉर्नर के कंप्यूटर में कुछ लड़के इकट्ठे हो जाते थे। मेरे टीममेट ने मुझे बोला कि चल जाके देखते हैं कि वो लड़के वहाँ पे आखिर कर क्या रहे हैं, वो क्यों जमा है। तो जब हम वहाँ गए तो मैंने देखा कि वो हेट्रोसेक्सुअल पॉर्न देख रहे थे। वो मेरा पहला एक्सपोजर था पॉर्न के साथ और उसमें जो भी कुछ हो रहा था मुझे वो बहुत रिपल्सिव लगा और मुझे लगा कि शायद ये इंटीमेसी का तो हिस्सा होना ही नहीं चाहिए और मैं तुरंत अपनी सीट पे वापस आ गया। उसके एक डेढ़ हफ्ते बाद मेरे उसी टीममेट ने दोबारा बोला कि चल कॉल फ्लो कम हो चुका है, अब तो लॉग आउट करने का टाइम हो चुका है, तो जाके देखते हैं। तो जब मैं दोबारा गया तो मेरा सेम एक्सपीरियंस था। मैंने उसको बताया कि मुझे लगता नहीं है कि ये जो इसमें हो रहा है वो कभी भी मैं अपने जीवन में चाहूँगा। उसने मुझे कहा कि हो सकता है तुझे लड़कियाँ अट्रैक्ट नहीं करती हैं, तो घर जाके है ना गे पॉर्न देखियो। तो जब मैं घर आया और मैंने ब्राउज़र पे उसको सर्च किया तो कुछ वेबसाइट्स जो अब बैन हो गई हैं, उन वेबसाइट्स पे मैंने वो वीडियोस देखी और मेरा बिल्कुल एक्सपीरियंस सेम था जो एक हेट्रोसेक्सुअल पॉर्न के साथ था, जिसको आप स्ट्रेट पॉर्न कहते हैं। मुझे समझ में आया कि ना तो मुझे लड़के अट्रैक्ट कर रहे हैं ना ही लड़कियाँ। तो यहाँ से मेरा कन्फ्यूजन दुगना हो गया, क्योंकि अभी तक तो मैं अपने दोस्तों की बातों से भी रिलेट नहीं कर पा रहा था, अब मैं उस सेक्सुअल इंटीमेसी से भी रिलेट नहीं कर पा रहा हूँ जिसके बारे में लोग कहते हैं कि शादी के बाद आपको करना ही चाहिए। फिर आ, मुझे अपने परिवार को थोड़ा और सपोर्ट करना था, थोड़ा ज़्यादा कमाना था, तो मैं दिल्ली आ गया 2012 में और मुझे मौका मिला एक इंटरनेशनल कॉल सेंटर में काम करने का। सबसे अच्छी बात दिल्ली में ये थी कि मेरे खुद के फ्लोर पर क्वेयर रिप्रेजेंटेशन था, तो मेरे टीम में ही एक होमोसेक्सुअल मैन था जो मेरे सीनियर थे और उनसे मुझे कम्युनिटी के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिला। तो मैंने खुद को एक्सप्लोर करने के लिए एक सीक्रेट अकाउंट सोशल मीडिया पे क्रिएट किया, जिसके थ्रू मैंने लोगों से बात की। और जब मेरा कन्फ्यूजन बात करने से दूर नहीं हुआ, क्योंकि लोगों को पता ही नहीं था कि अगर हम रिलेशनशिप में से सेक्स माइनस कर देंगे तो भी रिलेशनशिप या मोहब्बत काम कर सकती है। वो वहाँ पर केवल एक ही चीज़ के लिए थे। तो जब मैंने उनसे ऑफलाइन मिलने के लिए सोचा तो मेरा एक्सपीरियंस बहुत ही ज़्यादा बुरा हुआ और मुझे इनडायरेक्टली कई बार सेक्सुअल कांटेक्ट बनाने के लिए फ़ोर्स किया गया, जिसमें एक बार तो मुझे कार में भी लॉक कर लिया गया। उसके बाद मैंने ये डिसाइड किया कि अब मैं इस वेब सोशल मीडिया से या मेरे अकाउंट से किसी से भी बात नहीं करने वाला हूँ, ना ही मैं ऑफलाइन मिलने वाला हूँ। लेकिन मुझे हमेशा से ये पता था कि शायद मैं किसी एक्सपर्ट के पास जाऊँगा तो मुझे वो बेहतर समझा पाएगा। तो मैं एक क्वेयर फ्रेंडली ऑर्गेनाइजेशन के क्वेयर काउंसलर के पास गया और मैंने उसको बोला कि मुझे किसी भी जेंडर की तरफ सेक्सुअल अट्रैक्शन नहीं होता है, पर मुझे लगता है कि मुझे फिर भी मोहब्बत चाहिए किसी एक जेंडर के साथ। तो उसने मुझे कहा कि सबके साथ शुरुआत में ऐसा होता है, जब तुम एक बार फिज़िकल हो जाओगे, शारीरिक संबंध बनाने के बाद अच्छा लगने लगेगा। पर मुझे अंदर से पता था कि ऐसा नहीं है, क्योंकि सेक्स मेरे रिलेशनशिप का या मेरी इंटीमेसी का कभी भी पार्ट बन नहीं सकता। मुझे लोग कभी भी उस तरीके से अट्रैक्ट ही नहीं करते हैं। फिर मैं घर वापस आ गया और होपफुली उसके एक डेढ़ महीने बाद जब मैंने L G B T Q I A plus का पूरा फुल फॉर्म पढ़ा तो उसमें ये वर्ड था asexual. जब मैंने उसके बारे में जानना शुरू किया तो उसकी डेफिनेशन पढ़ के मुझे लगा कि ये तो मेरी फीलिंग्स पर पूरी तरीके से बैठती है और फिर मैंने खुद को asexual आइडेंटिफाई किया। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम asexuality के बारे में विद इन दी कम्युनिटी और आउटसाइड ऑफ क्वेयर कम्युनिटी बात करें, ताकि वो लोग जो आज कंफ्यूज्ड हैं, जैसे मैं कंफ्यूज था, वो इतना कंफ्यूजन फील ना करें और हम एसेक्सुअल्स के लिए एक हेल्दी एनवायरनमेंट क्रिएट कर पाएँ। अब हम बात करेंगे कुछ myths के बारे में। लोग सोचते हैं कि अगर तुम्हें सेक्सुअल इंटीमेसी नहीं करनी तो तुम्हें रिलेशनशिप की या कंपेनियनशिप की भी कोई ज़रूरत नहीं है, तुम अकेले अपना जीवन काट सकते हो। वेल, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि अट्रैक्शंस के भी बहुत प्रकार होते हैं, जिसमें सबसे इम्पॉर्टेंट तो आपका सेक्सुअल अट्रैक्शन है, क्योंकि हमारी जो कम्युनिटी है उसमें मेजॉरिटी में नॉन asexual लोग हैं और कम्युनिटी के बाहर भी, उनको हम एलोसेक्सुअल कहते हैं। तो सेक्सुअलिटी का अपना एक पूरा स्पेक्ट्रम है, जिसमें एक कॉर्नर पे होते हैं एलोसेक्सुअल लोग, जो एसेक्सुअल्स के बिल्कुल अपोजिट होते हैं, उनको सेक्सुअल अट्रैक्शन होता है, एसेक्सुअल्स को सेक्सुअल अट्रैक्शन नहीं होता है। हमारे इस ब्लैक एंड वाइट के स्पेक्ट्रम पर जो बीच में लोग होते हैं वो होते हैं ग्रे सेक्सुअल लोग। उनको कभी-कभी सेक्सुअल अट्रैक्शन होता है, कभी-कभी नहीं होता, या कुछ चुनिंदा परिस्थितियों में उनको सेक्सुअल अट्रैक्शन हो सकता है, या वो दोनों के बीच में फ्लूइड कर सकते हैं। सिमिलरली कुछ लोग होते हैं डेमी सेक्सुअल, जिनको केवल इमोशनल कनेक्शन बनाने के बाद ही सेक्सुअल अट्रैक्शन होता है। तो ये तो हमारा सेक्सुअल अट्रैक्शन एक प्रकार हो गया अट्रैक्शन का, जिसमें हम सेक्सुअल इंटीमेसी की तरफ किसी भी एक जेंडर या एक से ज़्यादा जेंडर की ओर अट्रैक्ट होते हैं। पर दूसरा प्रकार जो है वो है romantic attraction. Romantic attraction sexual attraction से बिल्कुल अलग है। लोग सोचते हैं कि asexual लोग मैस्टरबेट नहीं करते। वेल, कुछ एसेक्सुअल्स नहीं करते, पर हमें यहाँ समझना होगा कि जो हमारा सेक्सुअल लिबिडो है और सेक्सुअल अट्रैक्शन है, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। एसेक्सुअल्स को सेक्सुअल अट्रैक्शन नहीं होता, पर उन्हें सेक्सुअल लिबिडो हो सकता है क्योंकि एक बायोलॉजिकल नीड है और उसका अमाउंट हर asexual में अलग अलग हो सकता है। तो अगर आप मैस्टरबेट कर रहे हैं तो उससे आप नॉन asexual नहीं बन जाते, क्योंकि मैस्टरबेशन के कर होने के बहुत दूसरे रीज़न भी हो सकते हैं। जैसे कुछ लोग एक्सपीरियंस करने के लिए मैस्टरबेट करते हैं या एक्सपेरिमेंट करने के लिए। कुछ लोग मैस्टरबेट करते हैं क्योंकि वो उनको स्ट्रेस या एंजाइटी से रिलीफ देता है, और कुछ लोगों को ये सोने में मदद करता है। तो दूसरे और भी कारण हो सकते हैं। दूसरा हमारा जो asexuality को लेके मिथ है वो ये है कि asexual लोगों के साथ उनकी चाइल्डहुड में कुछ ऐसा हुआ होता है, जैसे कि असॉल्ट या कुछ इस तरीके की घटनाएँ, जिसके कारण वो बड़े होकर सेक्स से हेट करने लगते हैं और वो asexual हो जाते हैं। वेल, जितनी भी रिसर्च अभी तक हमारी asexuality पर हुई है उसके अनुसार जो विक्टिम्स होते हैं जिनके साथ कुछ बैड एक्सपीरियंसेस हुए होते हैं वो नेचुरली asexual हो सकते हैं बाय बर्थ, पर इसका मतलब ये नहीं कि आपके साथ कुछ हुआ है तो आप asexual बन जाएं। अब हम बात करते हैं कि क्या एसेक्सुअल्स ऑपरेशन या डिस्क्रिमिनेशन फेस करते हैं। सो वेल यस, हम within the L G B T Q I A plus space और उसके बाहर भी डिस्क्रिमिनेशन फेस करते हैं। कई बार तो लोग ये विश्वास नहीं करते कि asexuality एक वैलिड ओरिएंटेशन है। वो सोचते हैं कि ये कंडीशन है जिसमें कुछ समय के बाद जब आप सेक्स ट्राई करने लगेंगे तो आपको सेक्सुअल अट्रैक्शन अच्छा लगने लगेगा और एक्सपीरियंस होने लगेगा। तो ये नहीं होता है। चूँकि आप रोमांटिकली किसी भी जेंडर की तरफ अट्रैक्ट हो सकते हैं, तो आप होमो होकर भी asexual हो सकते हैं, जिसको हम होमो रोमांटिक asexual कहते हैं, जो कि सेम जेंडर की तरफ रोमांटिकली अट्रैक्ट हैं। इसी तरीके से बाय रोमांटिक एसेक्सुअल्स और हेट्रो रोमांटिक एसेक्सुअल्स और डिफरेंट टर्म्स हो सकते हैं आपके किसी एक जेंडर या एक से ज़्यादा जेंडर की ओर Romantic Attraction को एक्सपीरियंस करने के आधार पर। तो जब हम कम्युनिटी के अंदर अपनी इन बातों को शेयर करते हैं या बाहर, तो लोग मानने को तैयार नहीं होते और वो सोचते हैं कि प्यार का ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट हिस्सा होता है। पर मुझे लगता है कि जिस तरीके से सेक्स बिना प्यार के किया जा सकता है, उस तरीके से प्यार भी तो बिना शारीरिक संबंध के बनाया जा सकता है, पर पता नहीं लोगों के लिए समझना क्यों मुश्किल है। तो ये था हमारा एक और मिथ। अब asexual रिप्रेजेंटेशन क्यों ज़रूरी है? सबसे पहली बात तो ज़रूरी इसलिए भी है क्योंकि जैसे मैंने खुद को realize करने में तीन साल लगाए, मैं नहीं चाहता कि आज की यंग जनरेशन के वो बच्चे अपने को इतना समय दें, उनके पास ये टर्म होना चाहिए और हम इस स्पेक्ट्रम के बारे में बात होनी चाहिए ताकि लोग खुद को जान पाएँ, पहचान पाएँ और इतना समय ना लगाएं। उसके अलावा बहुत ज़रूरी है कि हम हमारे रिलेशनशिप या इंटीमेसी की डेफिनेशन को भी ब्रॉड करें और हम ये बात करें कि सेक्स उसका एक हिस्सा हो सकता है, पर romance और इमोशनल कनेक्शन भी उतने ही इम्पॉर्टेंट है। और अगर किसी को सेक्स नहीं चाहिए तो भी केवल रोमांटिक रिलेशनशिप में रहकर भी वो एक अच्छे रिलेशनशिप को चला सकता है। वेल, कुछ एसेक्सुअल्स ए रोमांटिक एसेक्सुअल्स भी होते हैं, उनको Romantic Attraction भी नहीं होता और उनको सेक्सुअल अट्रैक्शन भी नहीं होता, तो वो प्लेटोनिक अट्रैक्शन एक्सपीरियंस करते हैं। हालांकि हर स्पेक्ट्रम अपने आप में एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम है, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। अगर आप एक asexual इंसान हैं या ख़ुद को asexual स्पेक्ट्रम पे कहीं देखते हैं या अभी आप कंफ्यूज्ड हैं और आप जानना चाहते हैं, तो आप जुड़ सकते हैं हमसे हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर और इंस्टाग्राम पे आप रीच आउट कर सकते हैं। सर्च करिए इंडियन एसेक्सुअल्स और उस पर हमें इनबॉक्स करिए, फिर हम आपसे बात करेंगे। हमारे काउंसलर्स भी आपसे टेलीफोनिक काउंसलिंग कर सकते हैं। हम हमारे इनिशिएटिव में डिफरेंट इवेंट्स प्लान करते हैं, जैसे हम वर्चुअली सेमिनार करते हैं, वेबिनार करते हैं, जिसमें हम लोगों को एजुकेट करते हैं asexual स्पेक्ट्रम के बारे में और हमारी नेबरिंग सेक्सुअलिटीज़ जैसे ग्रे सेक्सुअल्स और डेमी सेक्सुअलिटी के बारे में। इसके साथ ही हम ऑफलाइन इवेंट्स भी करते हैं, जिसमें हम asexual लोगों के लिए एक इवेंट प्लान करते हैं, जिसमें केवल एसेक्सुअल्स ही पार्टिसिपेट कर सकते हैं और अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करके दूसरों के साथ रिलेट कर सकते हैं और asexual कम्युनिटी से फ्रेंड्स या पार्टनर ढूंढ सकते हैं। दूसरे हमारे इवेंट्स नॉन एसेक्सुअल्स को भी इंक्लूड करते हैं, जिसमें हम उनको एजुकेट करने की कोशिश करते हैं हमारे खुद के स्पेक्ट्रम के बारे में। इसके अलावा हम इंडिया को रिप्रेजेंट कर चुके हैं एशियन लेवल पर और उस अभी हम इंटरनेशनली भी रिप्रेजेंट करने के लिए जा रहे हैं। तो होपफुली आप हमसे जुड़ेंगे और हम और डिटेल आपको दे पाएंगे। हमारे कुछ व्हाट्सएप ग्रुप्स भी हैं जो रीजनली आप उससे जुड़ पाएंगे और डिस्कॉर्ड पर भी आप हमें सर्च कर सकते हैं इंडियन एसेक्सुअल्स। मैं आखिर में बस यही मैसेज देना चाहूँगा हमारे asexual व्यूवर्स को कि आप किसी को सेक्स ओ नहीं करते हैं। तो अगर आपको लगता है कि आप किसी की तरफ सेक्सुअली अट्रैक्ट नहीं हैं या सेक्सुअल डिज़ायर्स आपको उसके लिए नहीं आ रही हैं, so just don't go for it, don't force yourself. इतना पीयर प्रेशर फील करने की ज़रूरत नहीं है। You are valid and you are welcome to the family.